प्रथम विश्विद्ध की प्रमुख घटनाएं अपने राजकुमार के मारे जाने पर आस्ट्रिया हंगरी ने सर्बिया पर 28 जुलाई 1914 को आकर्मन कर दिया सर्बिया की मदद से रूस ने आस्ट्रिया पर हमला किया फ्रांस ने भी रूस की मदद की घोशना की जर्मनी ने रूस के विरुद्ध एक अगस्त और फ्रांस के विरुद्ध तीन अगस्त 1914 को युद्ध की घोशना कर दी जर्मनी ने फ्रांस पर तेजी से आकर्मन करने के लिए बेलजियम के मार्ग से अपनी सेना भेजना शुरू किया तो ब्रिटेन ने 4 अगस्त को जर्मनी के खिलाफ युद्ध की घूशना कर दी इस प्रकार यूरोप के सारे प्रमुखदेश तथा उनके विश्व व्यापी उपनिवेश युद्ध में शामिल हो गया 23 अगस्त को जापान ने जर्मनी के विरुद्ध लड़ने की घूशना की और अक्टूबर में तुर्की रूस के विरुद्ध बंबारी करके युद्ध में समलित हो गया इटली पहले तो जर्मनी के खेमे में था मगर अप्रेल 1915 में एक गुप्त संधी के द्वारा वह ब्रिटेन के साथ हो गया सयुक्त राज अमेरिका शुरू में तटस्त था उसके ब्रिटेन और फ्रांस से घनिष्ट व्यापारिक संबंद थे उसके कमपनियां उन्हें खाद समागरी और युद्ध समागरी बेच कर माला माल हो रही थी इन देशों को रिण देकर ब्याच कमा रही थी जर्मनी के कोशिस थी कि अपनी नौसेना के बल पर वह ब्रिटेन वह फ्रांस का दूसरे देशों के साथ संपर्क खत्म कर दे ताकि उनका व्यापार बंद हो और उन्हें कोई सहायता ना मिले इस कारण वह ब्रिटेन में आने वाले अमेरिकी जहाज पर हमला करने लगा यहां तक कि जर्मनी के पंडुब्यों ने एक अमेरिकी सामान्य यात्री जहाज को सारे यात्री स्वहिद रुबो दिया इससे क्रुध होकर अमेरिका ने 6 अप्रेल 1917 को जर्मनी के विरुद्ध युद्ध की घोशना कर दी इसके साथ ही विश्व का हर महादुप युद्ध की चपेट में आ गया